नमस्ते दोस्तों, आज हम बारहवा पाठ सपूत ये देखेंगे। बहुत ही अच्छा पाठ है दोस्तों, आपको बहुत ही पसंद आएगा। पाठ देखते समय आप अपनी किताबें निकाल लीजिए और हर एक पंक्ति पर ध्यान दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत पुरानी बात है, फुलेरा नामक एक आदर्श गांव था। गांव में हर तरफ स्वच्छता थी। गांव की गलियों में नियमित रूप से झाड़ू लगाई जाती थी। तो दोस्तों, बहुत ही पुरानी प्राचीन का काल की बात है। एक गांव था, उस गांव का नाम था फुलेरा और बहुत ही आदर्श गांव था, बहुत ही अच्छा गांव था। जैसे कि गांव में हर तरफ स्वच्छता और गांव की जो गलियां थी उनमें नियमित रूप से झाड़ू भी लगाई जाती थी। इस तरह से गांव को रखा जाता था और वहाँ की जो नालियाँ हैं रोज़ साफ की जाती थी। नालियों में जो कचरा रहता था उन्हें निकाला जाता था, गंदा पानी, तो उन वह नालियाँ जो है साफ रखी जाती थी। लिपाई पुताई करके घर आंगन सुंदर रखा जाता था। तो लिपाई पुताई का मतलब है दोस्तों मिट्टी या गोबर लगाना। गोबर का मतलब है सेन। तो लिपाई पुताई करके घर आंगन सुंदर रखा जाता था। परिसर में बड़ी संख्या में पेड़ पौधे थे। कुएं का पानी निर्मल रखने के लिए आवश्यक सावधानियां बरती जाती थी। तो दोस्तों, उस गांव के परिसर में बहुत संख्या में वृक्ष थे, पौधे थे और कुआं मतलब मराठी में विहीर, उस कुएं का पानी निर्मल, निर्मल का मतलब है स्वच्छ, स्वच्छ रखने के लिए जो जो आवश्यक बातें हैं उनका ध्यान रखा जाता था दोस्तों। पनघट स्वच्छ और सुसज्ज सुसज्जित था। पनघट का मतलब है पानी भरने का स्थान। एक दिन पनघट पर तीन स्त्रियां पानी भर रही थीं। दोस्तों, यहाँ पर चित्र में आपको तीन स्त्रियां वह देख रही है जिनके बारे में मैं बता रहा हूँ। तो एक दिन ये तीन स्त्रियां पानी भर रही थी पनघट पर। पनघट का मतलब मैंने बताया है पानी भरने का स्थान। वे अपने अपने लाडले के गुणों का बखान कर रही थी। बखान का मतलब है स्तुति। लाडला मतलब मतलब है उनके लड़के, और अपने लड़कों का लड़कों की स्तुति कर रही थी, बखान कर रही थी। तो देखिए, उनमें से एक बोली, बहन मेरा सपूत बड़ा विद्वान है। सपूत का मतलब है दोस्तों अच्छे गुण वाला पुत्र।
हमारे पाठ का नाम ही सपूत है। तो देखते हैं किसका बच्चा सपूत है दोस्तों। चलिए आगे मैं पढ़ता हूँ, ध्यान दीजिए। तो एक जो बहन थी वह बोली कि मेरा सपूत बड़ा विद्वान है। आगे क्या कहती है वह वह देखिए। जब से शहर से पढ़कर आया है, चारों ओर उसकी धूम मची है। धूम मचना यानी जगह जगह चर्चा होना। जब से शहर से वह पढ़कर आया है तो जगह जगह उसकी चर्चा हो गई है। बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लेता है, तो बड़ी बड़ी जो किताबें हैं पढ़ लेता है। आकाश के तारों को देखकर उनके नाम बता देता है। आकाश में देखता है, तारा देखता है और उनके नाम बता देता है। देश विदेश की सभी बातों का उसे पता है, यानी दूसरा दूसरे जो देश है उनकी भी बातों का उसे पता है। ये पहली स्त्री ने बताया। अब देखिए दोस्तों, दूसरी स्त्री जोश में आती है, यानी उत्साह में आती है और झट से आगे बढ़कर कहती है, अरे सखी, सखी का मतलब है सहेली, अरे सखी, मेरे लाल जैसा बली तो दस पाँच गांवों में दिखने को भी नहीं मिलेगा। वह क्या कहती है, मेरे बच्चे जैसा बली, बली यानी बलशाली, शक्तिमान, यहाँ पर जो पाँच दस गांव है, दस पाँच गांव है, इन गांवों में देखने को भी नहीं मिलेगा। ऐसा बलशाली शक्तिशाली मेरा बच्चा है, मेरा बेटा है। इस तरह वह बखान करने लगी। आगे क्या कहती है देखिए, पाँच सौ दंड बैठक रोज सुबह लगाता है और अखाड़े में जब ताल ठोंक कर उतर पड़ता है तो बड़े बड़े पहलवान तक उसका मुकाबला करने से घबराते हैं। वह मेरा सपूत है। तो दूसरी स्त्री क्या कहती है देखिए, मेरा पुत्र बहुत ही शक्तिमान है और 500 दंड बैठक रोज सुबह निकालता है और अखाड़े में जब उतरता है तो बड़े बड़े पहलवान उससे घबराते हैं। ऐसा वह कहती है कि मेरा इस तरह का मेरा सपूत है, इतना अच्छे गुण वाला पुत्र मुझे मिला है। देखिए यहाँ पर तीन स्त्रियां हैं, दोनों ने अपने अपने लाडलों के गुणगान गाए। अब तीसरी स्त्री की बारी थी, वह चुप थी।
हम्म, चुप रही। इस पर दोनों ने कहा, बहन तुम चुप क्यों हो? तीसरी स्त्री कुछ भी नहीं बोल रही थी दोस्तों, क्योंकि उसका लड़का कैसा था ये तो मैं आपको बताने वाला ही हूँ। ध्यान दीजिए दोस्तों, वह दोनों स्त्रियाँ जो थी उसे कहने लगी कि लगता है तुम्हारा लड़का कपूत निकला, बुरे गुण वाला निकला, उसमें बुरे गुण होंगे, तभी तो तुम उसके बारे में नहीं बता रही हो। तीसरी स्त्री बिना किसी जोश, यानी उसे बिल्कुल उत्साह नहीं था अपने लाडलों के, लाडले के बारे में बताने का। तो तीसरी जो स्त्री थी बिना किसी जोश या गर्व से बोली, उसे गर्व भी नहीं था दोस्तों। उसने क्या कहा सुनिए, बहनों सपूत या कपूत जैसे शब्द तो मैं नहीं समझती, पर मेरा लाल मेरे लिए बहुत अच्छा है। सपूत या कपूत क्या होता है मुझे तो नहीं पता, लेकिन मेरा जो बच्चा है बहुत ही अच्छा है। वह सीधे साधे स्वभाव का साधारण किसान है। तो दोस्तों पहली का जो था बहुत ही पढ़ा लिखा था, दूसरी का था वह तो शक्तिशाली था, लेकिन ये जो है ये किसान है, दिन भर खेत में जुता रहता है। तो दिन भर खेत में क्या करता है, काम करता है, शाम को घर का काम करता है। और वह आगे क्या कहती है, आज बहुत कहने सुनने पर वह मेला देखने गया। दोस्तों मेला का मतलब है यात्रा, जिस तरह हमारे यहाँ यात्रा होती है उसी तरह की यात्रा का मतलब है मेला। वह तीसरी स्त्री कहती है कि आज बहुत मैंने उसे कहा कि जाओ मेला देखने के लिए जाओ, तब जाकर वह गया है और इसलिए मुझे पानी भरने आना पड़ा। देखिए उसने क्या कहा, आज मेरा बेटा गया है मेला देखने और इसलिए मुझे पानी भरने आना पड़ा। तीनों स्त्रियाँ अपने अपने सिर पर घड़ा रखकर चल पड़ी। अभी वे दो चार कदम ही चली थी कोई जो पहली स्त्री था, सॉरी पहली स्त्री थी, उसका पुत्र आता हुआ दिखाई पड़ा। पास आते ही उसने अपनी माँ से कहा, व्याख्यान देने जा रहा हूँ। जो पढ़ा लिखा मैंने बताया आपको, वही। वह अपनी माँ से क्या कहता है, व्याख्यान देने जा रहा हूँ, भोजन वही करूँगा। यह कहकर वह तेजी से चला गया। क्योंकि उसे बहुत जल्दी थी इसलिए वह तेजी से चला गया कि मैं भोजन वही करूँगा, मैं व्याख्यान देने जा रहा हूँ।
तभी दूसरी स्त्री का पहलवान पुत्र भी आता हुआ दिखा। तो दोस्तों, मैंने जैसे कि बताया, दूसरी स्त्री का जो पुत्र था वह पहलवान था, वह भी आता हुआ दिखाई दिया। तो वह मत वाले हाथी की तरह झूम रहा था। मत वाले हाथी की तरह, जिस तरह हाथी चलता है उस तरह चल रहा था। उसने अपनी माँ से कहा, माँ, आज दंगल में मैंने एक नामी पहलवान को बुरी तरह पछाड़ा। दंगल का मतलब है कुश्ती। दोस्तों, दंगल फिल्म आपने देखी होगी, तो दंगल का नाम है कुश्ती। तो आज दंगल में मैंने एक नामी पहलवान, जो बहुत ही प्रसिद्ध पहलवान था, उसे मैंने हरा दिया, पराजित कर दिया। पछाड़ना यानी हराना। बहुत ही नामी पहलवान को मैंने हरा दिया। पानी लेकर घर जल्दी पहुंचना, तुम जल्दी से जल्दी पानी लेकर आना, मुझे जोरों की भूख लगी है। यह कहकर वह घर की ओर बढ़ गया, वह घर की ओर चला गया। अब देखिए, दोनों के भी बच्चे आ गए, चले गए। अंत में तीसरी स्त्री का पुत्र भी आ पहुंचा, जो मेला देखने गया था। वह वह बड़ा ही सीधा साधा था, जैसे कि मैंने बताया किसान था। आते ही उसने अपने माँ के सिर से घड़ा उतार कर अपने सिर पर रख लिया और बोला, माँ, तुम क्यों पानी भरने चली आई? मैं तो आ ही रहा था माँ, मैं मेले मेला देखने गया था, मैं आ ही रहा था, तुम क्यों पानी भरने चली आई? मैं आने के बाद पानी भर लेता, इस तरह उसका कहना था। माँ से घड़ा लेकर वह उत्साह के साथ घर की ओर चल पड़ा। यह देखकर अन्य दोनों स्त्रियों का सिर संकोच से झुक गया। तो जो पहली स्त्री और दूसरी स्त्री मैंने बताई, इस पाठ में बताई गई है, उनका सिर जो है वह संकोच से झुक गया। दोस्तों, संकोच का मतलब है शर्म, शर्म आ गई उन्हें। तो आप समझ सकते हैं कि सपूत कौन है। उन्हें बोध हो गया उन दोनों स्त्रियों को कि कर्तव्य और सेवा के बिना ज्ञान एवं बल अधूरे हैं। पहले के पास बहुत ज्ञान था, दूसरे के पास बहुत बल था, लेकिन कर्तव्य अपना नहीं समझ सकते थे वे, और सेवा भी नहीं समझ सकते थे, और इसलिए वे अधूरे थे। तो दोस्तों, वे दोनों स्त्रियां समझ गई कि सपूत तो तीसरी स्त्री का बेटा ही है। बहुत ही अच्छा पाठ है। इस पाठ के लेखक है श्री कृष्ण।
ये पाठ आपके समझ में आया होगा। धन्यवाद दोस्तों। इसके साथ मैं कुछ कुछ जो शब्द है उन शब्दों को भी भेजूँगा, उन्हें आप पढ़ते वक्त उनका इस्तेमाल कीजिए। अगर समझ में नहीं आए तो देखिए और अपनी कॉपी में लिखिए, और जो कुछ भी शंका है, आपके प्रश्न है, मुझे कक्षा में ज़रूर पूछिए। धन्यवाद दोस्तों।